हम कैसे प्रिडिक्ट करेंगे कि हम टुमारो मार्केट में किस लेवल पे बाइंग करने वाले हैं और किस लेवल पे सेलिंग। ये मेरा बहुत टॉप लेवल का सीक्रेट है, पर मैं ये आपको बता रहा हूँ क्योंकि आपने प्रीवियस वीडियो में मेरे को बहुत प्यार दिखाया था, बहुत लोगों ने सब्सक्राइब किया था। तो अगर आप इस वीडियो पर भी बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब करते हो तो नेक्स्ट मैं और ज़्यादा सीक्रेट्स आपको रिवील करूँगा। ये मेरे चार साल का एक्सपीरियंस है, तो चलिए आपको बताता हूँ। तो ये देखिए, हमें इन चार इन पाँच चीज़ों को ध्यान रखना पड़ेगा, strong, weak, retailer, afford and trend retailer, ठीक है। एक्सपीरियंस ये आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा, बट मैं आपको बैक टेस्ट के साथ दिखाऊंगा ये कैसे वर्क करता है एंड ये चीज़ें हैं क्या। ये देखो, पहले इन दो चीज़ों को समझते हैं, ठीक है। पहले मैं आपको सिखाता हूँ स्ट्रॉन्ग और वीक। आपको पता है जिसका भी पलड़ा स्ट्रॉन्ग होता है हमें उसी के साइड जाना है, एंड जिसका पलड़ा मतलब वीक है, जिसमें दम नहीं है, तो हमें उससे ही ट्रैप करना है, ठीक है। जो वीक है हम उसे करेंगे ट्रैप एंड जो स्ट्रॉन्ग है हम उनके साथ रहेंगे, क्योंकि ऑपरेटर्स बिल्कुल यही करते हैं। जो क्योंकि जो ऑपरेटर्स है वो स्ट्रॉन्ग है एंड जो रिटेलर्स है वो ट्रैप होते हैं, तो हमें ऑपरेटर्स के साथ रहना है एंड रिटेलर्स को ट्रैप करना है, ओके। मैं साथ ही साथ आपको एग्जांपल देते हुए भी चलूँगा ताकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। तो स्ट्रॉन्ग और वीक, तो इसका एग्जाम्पल ये है कि आप देखिए यहाँ से मार्केट ने फॉल किया, तो यहाँ पर हमें कौन स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, बायर्स दिख रहे हैं या फिर सेलर्स, बताओ जल्दी कौन दिख रहा है हमें, सेलर्स। तो मतलब कौन है इसमें, हमें हमें किसकी तरफ जाना है, हमें ऑपरेटर्स जो है सेलर साइड की तरफ है, हमें सेलिंग में जाना है, ठीक है। एंड बायर्स क्या है, वो होने वाले हैं ट्रैप, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना। चलिए अब अगला देखते हैं रिटेलर अफोर्ड, ठीक है। इसे हम जब तक ये पॉइंट नहीं समझेंगे जब तक आप ये समझ नहीं आओगे। ट्रेंड रिटेलर, ठीक है, मतलब जो रिटेलर है वो ट्रेंड को फॉलो करता है एंड वो सोचता है कि नेक्स्ट डे भी जो है वही ट्रेंड कंटिन्यू होगा, ठीक है। तो हम इन्हीं दो चीज़ों से उन्हें ट्रैप करते हैं, एक तो retailer afford and a trend, ठीक है। मैं इसका एग्जांपल देता हूँ। ये देखो मार्केट ने क्या क्या, यहाँ पर एक ट्रेंड है, मतलब प्रीवियस डे में मार्केट क्या रहा, अच्छा खासा ऊपर रहा, ठीक है, ऊपर रहा। एंड यहाँ से हमें पता है ऑपरेटर्स भी किस साइड हो गए, मार्केट ऊपर जा रहे तो मतलब यहाँ पर कौन स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पर बायर्स स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो हमें किसी साइड रहना है, बायर्स की साइड रहना है, ये हो गया। और रिटेलर्स, रिटेलर्स ट्रेंड देख रहे हैं। एंड अफोर्ड की बात क्या है कि जब मार्केट में कोई अच्छा खासा गैप अप होता है तो रिटेलर्स क्या सोचते हैं कि थोड़ा सा मार्केट नीचे आ जाएगा तो खरीद लूँगा, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते अफोर्ड करने के, ठीक है। बट अगर इसी यहीं पे ही अगर मार्केट यहाँ ओपन हो जाता एंड यहाँ ओपन हो जाता तो मार्केट ऊपर नहीं जा पाता। बट मार्केट इतना ऊपर ओपन हुआ, मैं आपको दिखा देता हूँ ये कितने पॉइंट ऊपर ऊपर ओपन हुआ है, ठीक है। ये मेरा टॉप लेवल का सीक्रेट आपको बता रहा हूँ। देखो साढ़े तीन सौ पॉइंट मार्केट ने गैप अप दिया है, तो यहाँ पर रिटेलर क्या सोचता है, थोड़ा नीचे मार्केट आ जाएगा तो ले लूँगा, ठीक है। और वो इसी चक्कर में रह जाता है और वो बिल्कुल भी ट्रेड नहीं ले पाता और मार्केट इतना अच्छा खासा मोमेंटम दे देता है। तो मैं यहाँ पर उस दिन मैंने क्या बताया था कि अगर इतना ज़्यादा गैप अप होगा मार्केट में, ठीक है, तो वो क्या होंगे, रिटेलर्स अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। और ये जो सेलिंग दिख रही है ये कोई सेलिंग नहीं, यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग हुई है ऑपरेटर्स की, ठीक है। तो यहाँ पर ये प्रॉफिट बुकिंग हुआ, रिटेलर्स को लगेगा कि मार्केट ये गैप को फिल करने वाला है, उन्होंने बनाया यहाँ पर सेलिंग साइड की तरफ सेटअप एंड यहाँ पर हमें एक ग्रीन कैंडल लेके अप साइड की तरफ इतना अच्छा खासा मोमेंटम मिल जाता, ठीक है।
हमें ये रिटेलर्स ट्रैप क्यों हुए? एक तो उन्होंने ट्रेंड को देखा एंड अफोर्ड को देखा, ठीक है। यहाँ पर वो अफोर्ड नहीं कर पाए। और अगर मार्केट अफोर्ड कर पाते तो क्या होता, अब ये बताता हूँ। अगर मार्केट यहाँ कहीं ओपन होता तो हमारे साथ ये बायर्स भी अफोर्ड कर पाते। और मार्केट को अगर ऊपर जाना है तो मार्केट क्या करेगा, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि अगर मार्केट को ऊपर जाना है और अगर बायर्स है तो वो पहले बायर्स को निकालेगा और सेलर्स को बिठाएगा, ठीक है। और अगर मार्केट को नीचे जाना है तो वो पहले सेलर्स को निकालेगा और बायर्स को बिठाएगा, ठीक है। इस बात को आप बिल्कुल ही याद कर लो, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मार्केट अगर इस लेवल पे ओपनिंग देता तो वो जो है क्या होता है उनके वो भी अफोर्ड कर पाते यहाँ पर बाय करना, तो वो यहाँ पर ही बाय साइड की तरफ पोजीशन बनाते, फिर मार्केट क्या करता थोड़ा ऊपर जाता, उन सबके stop loss down side available होते, फिर मार्केट नीचे चल जाता, ठीक है। फिर उन सबको सेलिंग में बिठाता, उसके बाद मार्केट यहाँ से हो सकता है ऊपर चला जाता है, ठीक है। मार्केट पूरा वोलेटाइल हो जाता है। एंड इसका भी आंसर आपको दे देता हूँ लाइव मार्केट में। ये देखो, ये देखो कितना अच्छा एग्जाम्पल है। मार्केट में ये क्या हुआ, सेलिंग हुआ, ठीक है, सेलिंग स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। एंड यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट साइडवेज ओपनिंग हो गया। मतलब क्या हुआ, जो रिटेलर है वो भी अफोर्ड कर पाएंगे, अब अगर उन्हें सेलिंग करना है तो वो अफोर्ड कर पाएंगे। तो मार्केट ने क्या हुआ, पूरा दिन ही मोमेंटम मतलब वोलेटाइल हो गया, ठीक है। यहाँ पर ओपनिंग हुआ, फिर ऊपर चले गया, फिर नीचे चले गया, मतलब कोई हमें बड़ा मूव मिला ही नहीं, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट बताता हूँ एक्सपीरियंस, ठीक है। आपको बैक टेस्ट भी करके दिखाऊंगा, बट एक्सपीरियंस फ्रेंड्स मैं ये बोल रहा हूँ कि कुछ चीज़ें आपको एक्सपीरियंस ही आएगी, क्योंकि आपको ऐसे ऐसे लेवल्स हैं, जैसे ये है फोर्टी, मैं यहाँ पर आपको एक एक्सपीरियंस देता हूँ, आपने ये चीज़ें सीख ली, ठीक है। बट मेरे को ये एक्सपीरियंस है कि यहाँ पर जो सेलर्स ये भी आधे इन्होंने क्वांटिटी बुक कर चुके होंगे। ये क्यों? क्योंकि जब दो दिन मार्केट साइडवेज है, ठीक है, जब दो दिन साइडवेज होता है तो जब इनका अच्छा खासा प्रॉफिट देता है तो इन्हें भी थोड़ा डर लगता है कि क्या पता यहाँ से मार्केट अब ऊपर चल जाए नीचे चल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी थोड़े वीक पड़ जाते हैं। एंड जो सेलर जो बायर्स है वो तो ऑलरेडी वीक है, तो अगर यहाँ पर गैप अप ज़्यादा होता है तो हमें इन्हें ट्रैप भी कर सकते हैं, जो सेलर्स हैं उन्हें ट्रैप करने के लिए भी हम यहाँ पर अपसाइड की तरफ ट्रेड बना सकते हैं। ये मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है। और कुछ ऐसे लेवल्स होते हैं जैसे कि मैं आपको बता दूँ, एक साइकोलॉजिकल लेवल्स होते हैं, जैसे हो गया फोर्टी सिक्स थाउजेंड, अगर मार्केट यहाँ पर क्लोज करते हैं, जिस दिन मार्केट में हैवी सेलिंग हुई है या फिर हैवी बाइंग हुई है, उसके बावजूद भी मार्केट यहाँ पर अपनी आधी क्वांटिटी बुक कर लेता है, ठीक है। जैसे ये लेवल हो गया forty five thousand five hundred का लेवल हो गया, ऐसे ऐसे साइकोलॉजिकल जो लेवल्स होते हैं, ठीक है। तो ये आपको एक्सपीरियंस ही आएगा। तो चलिए ये आपने I hope आप लोग ये लर्निंग कर लिए होंगे। चलिए मैं आपको बैक टेस्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है। कोई सा भी चार्ट खोलो, कोई सा भी, बस, ठीक है। चलिए ये देखते हैं कौन सा चार्ट है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पच्चीस तारीख का चार्ट है, ठीक है। यह है पच्चीस तारीख का चार्ट। मार्केट में क्या रहा, साइडवेज रहा। एंड इसके बाद किसका पलड़ा भारी था, बायर्स का, मतलब ऑपरेटर्स किस लेवल पे बैठे, बाय बाइंग करने के लिए बैठे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पहली बात हमें किस में जाना है, बाइंग पे जाना है। उसके बाद हमें दूसरा क्या देखना है कि रिटेलर लोग अफोर्ड कर पा रही है या नहीं। आपको ये छोटा सा गैप लग रहा है ना फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में, मैं अगर ये करके दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पर मार्केट क्लोज हुआ, यहाँ से ये देखो मार्केट ओपन ही 200 पॉइंट पे हुआ, एक दो सौ पॉइंट पे हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर वो सोचते हैं क्या थोड़ा सा नीचे आया, थोड़ा सा नीचे आया, एंड मार्केट यहाँ से कंटिन्यू ऊपर चलता चला गया, ठीक है। एंड रिटेलर ट्रेंड, ठीक है, आपको ये पता है कि रिटेलर भी ट्रेंड को फॉलो करते हैं। तो अगर अप में अगर साइडवेज ओपनिंग होता तो हम साइडवेज ओपनिंग जैसे आपको बताया था कि वो ट्रेंड को फॉलो करते हैं, तो वो साइडवेज के लिए ज़्यादा अच्छे से काम करता है कि वो ट्रेंड तो अप है पर यहाँ पर ओपनिंग हुआ तो नीचे चल जाएगा, एंड यहाँ पर ओपनिंग हुआ तो वो ऊपर चल जाएगा। क्यों? क्योंकि वो यहाँ पर अगर साइडवेज ओपनिंग हुआ तो वो बाय ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि वो ट्रेंड को फॉलो करेंगे एंड हमें उनका स्टॉप लॉस डाउन साइड मिलेगा तो हम नीचे की तरफ ट्रेंड बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको और भी एग्जांपल देता हूँ, कोई भी उठा के देख लीजिए चार्ट, कोई भी, ठीक है। मैं आपको अननोन ही एग्जांपल देता हूँ। ये कौन से है, ये ये है बारह तारीख का, बारह जनवरी, ठीक है। मैं अननोन ही चार्ट उठाया हूँ। ये देखिए क्या है, ये मार्केट में किसका पलड़ा पलड़ा भारी दिख रहा है, ठीक है, बायर्स का हायर हाई बना रहा है, ठीक है। मतलब ये इस यहाँ पर हम किसे ट्रैप करने वाले हैं, सेलर्स को, ठीक है। उसके बाद हमें दूसरा क्या देखना है, रिटेलर, जो कि रिटेलर है वो क्वांटिटी खरीद पाएगा या नहीं नेक्स्ट दिन में। तो ये देखो मार्केट ओपनिंग कहाँ पर हुआ, मार्केट यहाँ पर क्लोजिंग था एंड ओपनिंग दिया 170 पॉइंट, ठीक है। तो वो क्या ही सोचेंगे कि नहीं थोड़ा सा नीचे मिल जाए, नीचे मिल जाए, एंड इतने में ही मार्केट इतने अच्छे अच्छे कैंडल बना के 200-300 पॉइंट और ऊपर चढ़ जाएगा, ठीक है। तो यही आपको लेवल्स बताता हूँ कि अगर ज़्यादा ऊपर या फिर ज़्यादा नीचे ओपनिंग होता है तो रिटेलर्स इसी आस में बैठे रहते हैं कि मार्केट थोड़ा सा नीचे आए, थोड़ा सा नीचे आए, बट मार्केट नीचे नहीं आता, ठीक है। तो अगर ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन हो तो उसी डायरेक्शन में ट्रेड लेना सही होता है मेरे एक्सपीरियंस के साथ, ठीक है। मेरे ख्याल से ये 95 प्रतिशत अच्छे से काम करता है अगर ज़्यादा ऊपर या ज़्यादा नीचे ओपनिंग दे तो। चलिए आपको एक लास्ट एग्जांपल देता हूँ नॉन चार्ट का, ठीक है। किसका देते हैं, ये देखिए किस दिन का चार्ट है ये, पाँच जनवरी, ठीक है, पाँच जनवरी का चार्ट है। ये देखिए मार्केट में यहाँ पर क्या हुआ, सेलिंग, ठीक है, यहाँ पर मार्केट में सेलिंग मतलब कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सेलर से स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, यहाँ पर सेलर से स्ट्रॉन्ग है। उसके बाद हमें क्या देखना है कि आपको बताया था रिटेलर्स, रिटेलर्स को देखना है, ठीक है। ये पाँच तारीख का था, उसके बाद छः और सात का चार्ट नहीं है, मतलब उस दिन शनिवार या संडे होगा, ये आठ तारीख किया है, आठ तारीख, ठीक है। फिर मार्केट में क्या हुआ, मार्केट यहाँ पर हुआ साइडवेज ओपनिंग, ठीक है, साइडवेज ओपनिंग हुआ, उन्हें भी मौका मिला, उन्होंने सेलिंग साइड की तरफ ट्रेड बनाया, मार्केट कंसोलिडेट हो गए। यहाँ पर क्या हुआ, दो तीन बाइंग कैंडल दिखा दिया तुरंत ही उन सबको निकालने के लिए, क्योंकि रिटेलर ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं कर पाते, ठीक है, उन्हें बहुत डर लगता है कि मार्केट कहीं से भी रिटर्न ले सकता है। तो यहाँ पर अगर आप फिबोनाची डालोगे तो पता चलेगा मार्केट जीरो पॉइंट सिक्स तक उन्हें निकालने के लिए ही सिर्फ मार्केट आया था, एंड उसके बाद मार्केट ने क्या किया, इतना ज़्यादा मार्केट फिर से फॉल कर गया, ठीक है। ये देखो एक सेकेंड, ये देखो मार्केट उसके बाद इतना ज़्यादा फॉल कर गया, मैं आपको दिखाऊं, एंड ये बिल्कुल रैंडम चार्ट दिखा रहा हूँ मैं, ठीक है।
600 पॉइंट फॉल कर गया। तो चलिए मैं आपको प्रीवियस डे का आ, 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 बताता हूँ, ठीक है, कि market previous day sorry previous day बोल रहा हूँ, टुमारो क्या करने वाला है, कल क्या होने वाला है, ठीक है। तो ये आप भी मेरे साथ बताना, ठीक है, आप भी अपनी एनालिसिस करना। ये देखो आज मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ है, ठीक है। एंड हाँ, आपको ये भी बता दूँ कि जो आज का मार्केट था, आज के मार्केट में भी मैं सेल साइड में था, क्योंकि इन इनकी अच्छी खासी सेलर्स में ज़्यादा वो था, स्ट्रेंथ था, ठीक है। तो आज मैं लाइव स्ट्रीमिंग में यहाँ पर एक सेल साइड की तरफ ट्रेड भी दिया था, ठीक है। वो मेरी लाइव स्ट्रीमिंग में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी तो मैं चला गया था, वरना मैं यहाँ पर होल्ड करता आपसबको एंड यहाँ पर आपको दो सौ ढाई सौ पॉइंट आराम से मिल जाता, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताता हूँ, यहाँ पर अब देखो यहाँ पर मार्केट में सेलिंग तो आई है, बट दो दिन मार्केट साइडवेज रह गया एंड कुछ ऐसे लेवल्स है जहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके ऊपर गया, मतलब अब ऊपर भी ज़्यादा अच्छे खासे क्या बोलते हैं ये सेलर्स नहीं बचे, उन्होंने अपनी आधी क्वांटिटी बुक कर ली होगी। तो हम एक ही काम कर सकते हैं, अगर मार्केट में छोटा सा गैप अप या फिर गैप डाउन होता है तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर मार्केट वोलेटाइल हो जाएगा, क्योंकि रिटेलर्स को खरीदने का मौका मिल जाएगा, ठीक है। इस साइडवेज मार्केट में वो दोनों तरफ पोजीशन बनाने को तैयार हो जाते हैं, तो यहाँ पर हमें वोलेटाइल मोमेंटम देखने को मिलेगा। बट अगर मार्केट गैप डाउन होता है तो ये जो सेलर्स होंगे, ये सेलर्स जो होंगे वो और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, ठीक है। आपको अभी स्ट्रॉन्ग और वीक का कॉन्सेप्ट समझाया था, तो उनमें और पावर आ जाएगी, तो वो यहाँ से मार्केट को और फॉल करवा देंगे। अगर अच्छा खासा गैप अप होता है तो हम सेलिंग में पोजीशन बनाएंगे, एंड अगर मार्केट गैप अप होता है, ठीक है, तो यहाँ पर भी आपको जो एक्सपीरियंस की बात हो रहा था, यहाँ से भी आप सीख सकते हैं मेरे एक्सपीरियंस से। यहाँ पर मार्केट ने आधी क्वान्टिटी तो बुक कर ली है मार्केट में, बट आप देखोगे तो यहाँ पर सेलिंग काफ़ी अच्छी खासी आई है, ठीक है। तो हमें डायरेक्ट भी इसे टारगेट नहीं कर सकते। तो अगर मार्केट में अच्छा खासा गैप अप, अच्छा खासा गैप अप प्लस में मोमेंटम कैंडल बनता है, तभी हम इन्हें टारगेट कर पाएंगे। जैसे मार्केट यहाँ कहीं ओपनिंग दिया, ओपनिंग दिया एंड अच्छा खासा ग्रीन ग्रीन कैंडल बना के मार्केट ऊपर जा रहा है, देन ही हम इन्हें टारगेट करने के लिए अच्छा खासा सौ दो सौ पॉइंट का टारगेट ऊपर की तरफ बना सकते हैं। बट अगर मार्केट यहाँ ओपन होने के बाद ज़्यादा गैप अप ओपन होने के बाद भी अगर कोई बेरिश कैंडल बना दिया तो भी मार्केट को ये नीचे लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है एक्सपीरियंस का कमाल। तो आई होप ये मेरा टॉप सीक्रेट आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो ऐसे ऐसे सीक्रेट जानने के लिए आप मेरे चैनल को फॉलो या सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको यूट्यूब पे कोई भी नहीं बताएगा। और ये मेरा इंस्टाग्राम है, अगर आपका कोई पर्सनल क्वेश्चन है तो यहाँ आप मेरे को पूछ सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मेरे को कमेंट में बता दो। धन्यवाद।